Welcome friend, मैं मंतोष और आप देख रहे हैं मेरे YouTube channel technical Mantosh में। सो फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि अगर आप Paytm यूज़र हैं और आपका Paytm payment bank का स्टेटमेंट निकालना चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं कि आपका Paytm payment bank का जो स्टेटमेंट है वो आपको दिखे, तो फ्रेंड्स इसको किस तरह से करना है ये सारी जानकारी मैं इस वीडियो में देने वाला हूं। तो चलिए फ्रेंड्स, हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको करना है कि अपने मोबाइल में Paytm को ओपन कर लेना है। Paytm को ओपन कर लेने के बाद फ्रेंड्स आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने के लिए मिल जा रहा है, जैसे कि balance and history, payment bank, payment wallet. तो इसी तरह फ्रेंड्स आपको यहाँ पे करना क्या है, यहाँ पे आपको जो Paytm bank देखने के लिए मिल रहा है, ये Paytm bank पे आपको टच करना है। इस पे आप जैसे ही टच करते हैं आपसे आपका पासकोड मांगा जाएगा। तो आपने जो Paytm payment bank में जो पासकोड बना के रखा है वो पासकोड आपको यहाँ पे फिल करना है। तो चलिए हम लोग यहाँ पे पासकोड को फिल करते हैं। पासकोड को फिल कर लेने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपका जो Paytm payment bank है वो ओपन हो चुका है। तो यहाँ पे आपको अब करना क्या है, यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जा रहा है सर्विस का। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको सर्विस का ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है। ये सर्विस वाले ऑप्शन में आपको जो एक ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है ऑल सर्विसेज, आपको इस पर टच करना है। इस पर आप जैसे ही टच करते हैं आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको करना है क्या फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे चले आना है। नीचे आने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है डाउनलोड। तो यहाँ पे आपका जो ऑप्शन है यहाँ पे बैंक अकाउंट स्टेटमेंट, आपको यहाँ से जो आपका बैंक अकाउंट स्टेटमेंट है वो डाउनलोड होता है। तो चलिए हम लोग यहाँ पे इसको टच करते हैं। यहाँ पे जैसे टच करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको लिखा हुआ दिख रहा है रिक्वेस्ट अकाउंट स्टेटमेंट। तो यहाँ पे आपका जो है, अगर आप अपने ईमेल में अकाउंट स्टेटमेंट को मंगाना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है, और अगर आप एसएमएस के थ्रू में मंगाना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे गेट ऑन एसएमएस पे क्लिक करना है। और अगर आप यहाँ पे अगर चाहते हैं कि आप अपने हिसाब से स्टेटमेंट को चेक करने के लिए, तो यहाँ पे आपको जो सिलेक्ट टाइम पीरियड देखने के लिए मिल रहा है आपको यहाँ पे टच करना है। यहाँ पे आप जैसे टच कीजिएगा आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको लिखा हुआ दिख रहा है last one month, last three month, उसके बाद लास्ट सिक्स मंथ और उसके बाद प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर। तो यहाँ पे अगर आप लास्ट वन मंथ का देखना चाहते हैं, थ्री मंथ का देखना चाहते हैं तो आपको ये सब ऑप्शन को सिलेक्ट करना। और अगर आप चाहते हैं कि नहीं मैं पंद्रह दिन का या बीस दिन का देखना चाहता हूँ तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जा रहा है कस्टम डेट। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको कस्टम डेट देखने के लिए मिल रहा है। तो आप यहाँ पे जैसे ही इसको सिलेक्ट कीजिएगा यहाँ पे आपका जो कस्टम डेट है वो ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका स्टार्ट डेट और इन डेट देखने के लिए मिल जा रहा है। तो स्टार्ट डेट आप कब से देखना चाहते हैं और कब तक का देखना चाहते हैं ये आपको यहाँ पे फिल कर देना है। तो चलिए यहाँ पे हम देखते हैं, यहाँ पे जैसे टच करेंगे स्टार्ट डेट तो आपके सामने कुछ इस तरह का कैलेंडर ओपन हो जाएगा। तो यहाँ से आप जिस डेट का देखना चाहते हैं उसको आपको सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट कर लेने के बाद आपको इन डेट का जो डेट है उसको सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पे आपको जैसे ही टच कीजिएगा एक बार फिर से आपके पास जो आपका कैलेंडर है वो ओपन हो जाएगा। यहाँ से आप अपने इन डेट को भी सिलेक्ट कर सकते हैं। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे अपना स्टार्ट डेट और इन डेट दोनों को सिलेक्ट कर लिया।
तो आप
उसके बाद आप जो आपका स्टेटमेंट है वो किस में लेना चाहते हैं, आपके ईमेल में या एसएमएस में। तो चलिए हम लोग यहाँ पे एसएमएस को सिलेक्ट करते हैं। एसएमएस को सिलेक्ट कर लेने के बाद आपको यहाँ पे करना क्या है, यहाँ पे आपका जो रिक्वेस्ट स्टेटमेंट है ये रिक्वेस्ट स्टेटमेंट वाले ऑप्शन पे आपको टच करना है। यहाँ पे आप जैसे ही टच कीजिएगा यहाँ पे आपका प्रोसेसिंग होगा। प्रोसेसिंग हो जाने के बाद आप देख सकते हैं आपके साथ आपका जो मोबाइल नंबर है वो मोबाइल नंबर में एसएमएस जा चुका है। वो एस एस एम एस में आपका यूआरएल दिया गया है। तो चलिए हम लोग यहाँ पे अपना जो एसएमएस है उसको चेक करते हैं। तो आप देख सकते हैं मेरा जो मैसेज है वो आ चुका है। यहाँ पे आपको लिखा हुआ दिख रहा है पेटीएम। तो आपको इसको टच करना है। इस पे जैसे ही टच करते हैं आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको एक लिंक दिया हुआ दिखेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका एक लिंक है। इस वाले लिंक पे आपको टच करना है। इस वाले लिंक पे आप जैसे ही टच कीजिएगा आपका जो स्टेटमेंट है वो डाउनलोड हो जाएगा।
तो यहाँ
यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे जो मैसेज है वो डाउनलोड हो चुका है। तो चलिए हम लोग इसको टच करते हैं। इसको जैसे ही टच करेंगे आप देख सकते हैं आपका जो पीडीएफ में है वो पीडीएफ में ओपन हो जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपसे पासवर्ड मांगा जाएगा। तो आपको पासवर्ड के तौर पे आपको यहाँ पे करना क्या है, यहाँ पे आपका जो Paytm payment bank का अकाउंट नंबर है वो अकाउंट नंबर को आपको यहाँ पे टाइप कर देना है। तो फ्रेंड्स अगर आपको अकाउंट नंबर खोजने में परेशानी हो रही है तो आपका जो मोबाइल नंबर है वो पेटीएम में आपका अकाउंट नंबर होता है। तो मोबाइल नंबर से पहले आपको नाइन वन टाइप कर देना और उसके बाद आपका जो मोबाइल नंबर है वो मोबाइल नंबर को यहाँ पे टाइप कर देना है। तो चलिए हम लोग यहाँ पे जो पासवर्ड है उसको यहाँ पे फिल करते हैं। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे अपना जो पासवर्ड है वो पासवर्ड को यहाँ पे फिल कर दिया। अब आपको यहाँ पे करना क्या है, यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक कर देना। ओके पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा फ्रेंड्स आपके सामने आपका जो Paytm payment bank का स्टेटमेंट है वो यहाँ पे आ जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका जो Paytm payment में यहाँ पे आपको थोड़ा सा जूम करके दिखा दे रहा हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा जो स्टेटमेंट है वो स्टेटमेंट यहाँ पे आ चुका है। तो इस तरह से आप अपना जो Paytm payment bank का स्टेटमेंट है वो आसानी से निकाल कर देख सकते हैं कि आपका जो मंथली का हो या डेट वाइज हो, आपका ट्रांजैक्शन क्या हुआ है क्या नहीं हुआ है। तो इस तरह से फ्रेंड्स आप अपने paytm payment bank का स्टेटमेंट को आसानी से निकाल सकते हैं। तो आशा करते हैं फ्रेंड्स ये वीडियो आपको पूरी तरह समझ में आ गया है और आपको कोई परेशानी नहीं होगी आपका paytm payment bank का स्टेटमेंट को निकालने में। तो फ्रेंड्स अगर Mera video आपको अच्छा लगा तो मेरे वीडियो पे एक लाइक कर दीजिएगा और अगर मेरे चैनल में नए आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए फ्रेंड्स thank you.